हलो गाईज का दो वेलकों भी सुव्या कलासद्व आए कॉज हम अपने इस बीडियो लेचेहर को डिसक्स करते हैं इस बीडियो लेचेहर में हम लुट्व dirig कारने वारे ह不好 को आ सके बारे में opening WDV of the block of asset opening WDV of the block of asset में कुछ हम add कर देते हैं उस asset की value को जो हम उस previous year में acquire की रहते हैं फिर उसमें से हम less कर देते हैं money payable और जो हमारे पास आता है उस balance पर हम calculate करते हैं depreciation तो सबसे पहले हमें क्या calculate करना पड़ता है opening WDV of the block of asset depreciation को calculate करने के लिए तो पहले हमें समझना होगा कि block of asset उतलब क्या है block of asset पहले होता क्या है हम लोगों ने discuss किया है कि जितने भी asset एक business की जो भी capital asset होती है उनको हम whole category में divide कर देते हैं पहला category जो हमारा बनता है building का second category हमारा बनता है machinery का and third category हमारा जो होता है plant and furniture का होता है last and fourth category जो हमारी होती है वो होती है intangible asset के तो यह तो हमारे मुझ्य category हैं जो asset को हम divide करेंगे देखिए जैसे हम अपने asset को capital asset को divide किसमे करते हैं होड category में divide कर दिए लेकिन इस में क्या होता है डिए जैसे हमारा पहला category हम building का बनाए हुए है ठीक है नहीं वात हम building का बनाए हुए है तो building में भी कहीhanded कि building आएगी birnoon may be पहीड़ा कि building का इस मीढ़ा की एक ऊठ बह दास कि आए ले नहीं जो उसके बिजनेस में इंप्वाई वर्क का रहे हैं उनको रखने उनको रहने के लिए जो बिल्डिंग यूज की जारी है एक वह ओगी उस पर रेट की फैक्टरी की तरह की होगी तो हमारा यह जो अलग-लग तरह की जो बिल्डिंग होती है उस पर रेट आफ दुखिए कि blocks of acid का मतलब यहां कि जो हमारी category होनी चाहिए, वो same होनी चाहिए, और जो rate of depreciation है, वो same है, अगर suppose करिए हमारे पास A, B, C, B, E, यह हमारी क्या है, building है, यह हमारी building है, जो कि business and profession में use की जाती है, और इस जो हमारा A category की जो building है, यह हमारी क्या है, यह हमारी सबसे पहले आएगी, यह हमारी category क्यों सी category है, यह हमारी building की category में जो acid जाएंगे, और यह हमारा A building की category की acid है, और लेकिन rate of depreciation अलग-अलग है, यह सबस्किरिए पहले वाले A acid का rate of depreciation जो है, वह है 5%, B का है 5%, लेकिन C का जो है, वो 15% है, और जो E का है, वो 40% है, इसी तरह D का जो है, वो भी 40% है, तो इसमें कितने block of acid बन सकते हैं, कहा गया, building है, हमारा building की category है, और building की category में हम देखेंगे कि जो same rate of depreciation होगा, आनि A and B building की जो हम देखेंगे, same rate of depreciation है, तो इसका एक block बन जाएगा, इसका block एक बन जाएगा, ठीक, और यहां पर जग रहे 15% की rate वाले में जो आएगा, building C आ रही है, तो इसका एक block बन जाएगा, and, जो हमारे 40% rate of depreciation की दो building है, D and E, तो इनका एक block बन जाएगा, ठीक, तो आरे हमको देखेंगे पर हमें यहां पता चला कि यहां पर 3, 3 block of acid बन रहे हैं, building की category की, यह तीनों हमारे building, जितने भी 3 block of acid बने हुए हैं, यह तीनों में हमारी building है, लेकिन वो बिल्डिंग अलग हैं, और rate of depreciation भी अलग-अलग है, यह बिल्डिंग होनी चाहिए, और rate of depreciation सेम होना चाहिए, उनका एक अलग category बनेगा, यह rate of depreciation and building, मतलग category of acid हमारी जब सेम होगी, तो एक block of acid बनेगा, आईए देखिए, इसको हम लिखें किस तरह से हैं, The depreciation is provided in respect of block of acid as per section to subsection 11, block of acid means, block of acid means, एक group of acid, यानि हम क्या बना रहे हैं, एक group बना रहे हैं, कई building को हम बना रहे हैं, एक group बना रहे हैं, यह हम बताए गया है, एक group of acid falling within a class of acid, class of acid हमारी क्या है, class of acid हमारी क्या है, building है, okay, being tangible acid such as building a class of acid हमारी क्या हो सकती है, या हो सकता है, हमारा building हो सकता है, machinery हो सकता है, या plant या furniture हमारा हो सकता है, या intangible acid की category भी हमारी हो सकती है, बिंग नोहाओ, पेटेंट, कॉपी राइट, ट्रेडमार्ट, लाइसेंस, फ्रेंचाजी और एनी अधर बिजनेस और कामर्सेर राइट और राइट्स ऑफ सिमिलर नेचर in respect of which same percentage, same percentage of depreciation is prescribed आनि हमारी क्या होने चाहिए, block of acid जो होता है, एक group of acid होता है, जो की फ्रेंच करता है, same category of acid या same class of acid और जो उसका rate of depreciation होता है वो भी same होता है यह से हमने example या कि class of acid building लेते हैं हमारे पास four class of acid होती है बिल्डिंग मशिनरी और प्लांट एंड फर्नीचर या और एंटेंजिवल एसेड का तो हम लेते हैं class of acid building लेते हैं बिल्डिंग में कई तरह की building होती है तो हम उस building को एक block of acid में सामिल करेंगे जिनका rate of depreciation का हो यहां पर देखी 5% 5% को हम एक block of acid में लिये है और एक किसका है एक building गाहे और एक 50% को हम एक में लिये है और 40% 40% को हम एक block of acid में रखे हैं तो इस तरह से हम अपना block of acid बनाते हैं आई होग कि आप लोगों को block of acid के बारे में बहुत अच्छी तरह से समझ भी आ गया होगा इस वीडियो लेचर में और हम अपने इस वीडियो लेचर को यहीं पर इंड कर देते हैं तब तक के लिए thank you thank you for watching my video